आज इस वीडियो में हम बात करेंगे nifty के बारे में। nifty का परफॉर्मेंस कल कैसा हो सकता है। फ्राइडे को हमने शेयर किया था, कुछ भी हो जाओ, कॉन्फिडेंटली आके दो दो वीडियोस बना के आपके साथ शेयर किया था, कुछ भी हो जाओ। चार्ट चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है कि चार्ट ऊपर जाने के लिए रेडी है। लोगों को लग रहा होगा कि नीचे से हज़ार पॉइंट की रैली आ गई, एक हफ्ते में सात परसेंट nifty चल गया, अब कितना ही nifty आपको चलता हुआ देखने को मिलेगा, अब कितना ही nifty चलता हुआ आपको देखने को मिलेगा। कहीं ना कहीं जाकर तो रुकेगा, थमेगा। अभी रेजिस्टेंस आ रहा है सोलह आठ सौ का, टीवीओ पे चिल्ला चिल्ला के कहा गया था, फिर अपना बहुत कुछ आ रहा है यहाँ पर, तो रुक जाना चाहिए nifty यहाँ पर। देखिए, विधि का विधान और चार्ट अगर तय कर ले कि उसको किधर जाना है, तो कितना ही रेजिस्टेंस हो, कुछ ही हो, कोई रेजिस्टेंस काम नहीं आता, कुछ काम नहीं आता। फ्राइडे को कहा था बुलिश व्यू रखिएगा, और ऐसा भी नहीं कि एंट्री नहीं मिली। तो काफ़ी लोगों ने तो आज मुझे मैसेज किया है, स्क्रीनशॉट भेजा है, इतने का profit हो गया, इतने हज़ार का profit हो गया, ये हो गया, वेल एंड गुड, बहुत खुश हूँ मैं। और ऐसा भी नहीं कि एंट्री नहीं मिली, सुबह खुला भी नेगेटिव, नेगेटिव खुलने के बाद एक डिप भी मारता है, डिप भी मारता है, उसके बाद ये nifty ऊपर चढ़ता है। तो मतलब कोई कह नहीं सकता कि एंट्री, पूरे दिन Nifty slowly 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 चला, वो तो लास्ट में जाके थोड़ा सा मोमेंटम लिया। पूरे दिन nifty एकदम स्लोली स्लोली चल रहा था, बीस बीस पचास पचास पॉइंट चल रहा था। तो ऐसा भी कोई नहीं कह सकता कि सर हमें एंट्री नहीं मिली, एंट्री भी मिली और बेहतरीन टारगेट्स भी मिले। अभी भी क्या Target पूरे हो गए हैं? नहीं सर, अभी तो शुरू हुआ है, अभी तो ब्रेकआउट मिला है, अभी तो 16,755 का ब्रेकआउट मिला है हमें inside candle का। inside candle के हिसाब से अगर हम अभी Target निकालने की बात करें तो मिनिमम Target हमारा कम से कम यहाँ से 300 पॉइंट बनता है। कहाँ से? 16,755 से। अभी कहाँ पर है? सोलह हज़ार आठ सौ अस्सी, यानी अभी भी 100 पॉइंट ही कवर हुआ है, यानी अभी भी करीब 180 पॉइंट का गैप है। तो कहाँ तक ये जा सकता है? ये मिनिमम, मिनिमम इसको जाना तो है according to this chart pattern. अब ये कितने टाइम में जाता है वो हमको नहीं पता, कहाँ तक जाता है ये हमें पता है। कहाँ तक जाएगा? 17,050 तक तो मिनिमम nifty को जाना ही है। मिनिमम की मैं बात कर रहा हूँ, उसके एक्चुअली में इसका डबल होना चाहिए Target, लेकिन मैं मिनिमम अगर मैं बात करूँ तो 17,050 तक तो nifty को जाना है। क्या इसका मतलब ये कल ही चला जाएगा, एक शॉट में चला जाएगा? जाने को जा सकता है, एक्चुअली जल्दी ही जाना चाहिए। inside candle के हिसाब से एक हफ्ते के अंदर टारगेट्स आ जाने चाहिए, लेकिन फिर भी कल शायद एक आपको रीटेस्ट होता हुआ देखने को मिले, बाउंस होता हुआ देखने को मिले, क्योंकि ये अपना जो बहुत बड़ा रेजिस्टेंस था सोलह आठ सौ का, जो काफ़ी लोग मान के रखे थे आठ सौ, आठ सौ चालीस का, वो रेजिस्टेंस के ऊपर काफ़ी ऊपर क्लोज हुआ है। तो कल थोड़ा सा आपको एक बाउंस नीचे की तरफ मिले, कोई तकलीफ नहीं।
सत्रह हज़ार सोलह हज़ार छः सात सौ पचास के आसपास तक अगर बाउंस आता है, कोई तकलीफ नहीं है। वो बाय ऑन डिप्स की रणनीति आपको रखनी है, बाय करना है। इसको 200 डे को भी ये यूँ निकाल देगा, जैसे आज 16,800 को निकाला ना, जो बहुत रेजिस्टेंस था, बहुत बहुत बड़ा रेजिस्टेंस था सबके मुताबिक, उसको आज यूँ निकाल दिया, वो रेजिस्टेंस की कोई रिस्पेक्ट नहीं रही। तो वैसे ही अब 200 डे मूविंग एवरेज की भी कोई रिस्पेक्ट नहीं रहेगी, इसको भी अगर निकालेगा ना तो फट से निकालेगा, फट से निकालेगा। और हमारा 17,000 जिस, और ये भी मैं कह देता हूँ कि काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि जिस दिन 200 डे मूविंग एवरेज निकलेगा उसी दिन आपको 17,050 का भी Target आता हुआ देखने को मिलेगा। तो 17,050 मेरा Target होगा, नेक्स्ट Target होगा इस वीक के अंदर। छोटा वीक है, एक दिन छुट्टी है, फ्राइडे को छुट्टी है, जब काम कम करना होता है, जब काम फटाफट किया जाता है। ये चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ, ये हिंट है जितने भी मार्केट के पार्टिसिपेंट्स हैं, ये मेरा पास्ट एनालिसिस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जब काम कम करना पड़ता है ना इंसान को, जब वो काम फटाफट करता है, तो अब लोग सोचेंगे कि छोटा वीक है, एक्सटेंडेड वीक है तो जाने देते हैं, बहुत ज़्यादा मूव नहीं आएगा। जब छोटे वीक्स होते हैं ना तभी nifty काफ़ी बार काफ़ी बड़े बड़े मूव्स दे देता है। तो अगर 17,050 जाना है तो mostly by this week Holi तक आपको होली के पहले मार्केट में एक अच्छा हरा रंग देखने को मिल रहा है और ये कंटिन्यू होगा। लाल रंग कम ही देखने को मिलेगा, हरा रंग से रंग जाएगा मार्केट। और 17,050 तक मिनिमम nifty को एक बार टेस्ट करना है। 200 डे मूविंग एवरेज की भी एज सच मुझे नहीं लगता कि कोई रिस्पेक्ट होगी, क्योंकि जितना ज़्यादा हम जिस चीज़ के बारे में फोमो बना देते हैं, जितना हाइप क्रिएट कर देते हैं, उसकी उतनी ही वैल्यू कम हो जाती है। तो अभी मुझे भी नहीं लगता कि इसकी कोई वैल्यू होगी। काफ़ी बढ़ चुका है और भी बढ़ेगा। लोग ये सोच के शॉर्ट करेंगे और लोग जितने शॉर्ट करेंगे उतना मैं खुश होऊंगा। चल गया है और कितना चलेगा, गिर गया है और कितना गिरेगा, ये कभी भी आप तय नहीं कर सकते। या आप नहीं होते तय करने वाले कि nifty हज़ार पॉइंट चलेगा, दो हज़ार पॉइंट चलेगा। ये आप नहीं होते तय करने वाले nifty हज़ार पॉइंट गिरेगा, nifty दो हज़ार पॉइंट गिरेगा। अट्ठारह हज़ार छः सौ से nifty जब सत्रह हज़ार पे आया, अट्ठारह हज़ार पे आया, तब लोगों को लग गया बहुत ज़्यादा गिर गया, अब अब बढ़ेगा। फिर सत्रह हज़ार आया, अब बढ़ेगा, सोलह हज़ार आया, अब बढ़ेगा, पंद्रह हज़ार सात सौ तक आ गया। तो डाउन साइड भी कोई प्रिडिक्टेबल नहीं है कितना गिर सकता है, ऊपर साइड भी कोई प्रिडिक्टेबल नहीं है कि वो कितना बढ़ सकता है। भले हज़ार पॉइंट से ज़्यादा बढ़ गया हो और बढ़ेगा, एज पर चार्ट और बढ़ेगा, अभी तो और चलेगा। तो कल ही के दिन आ जावे तो भी कोई बहुत बड़ी शंका नहीं है। नीचे की बाजू अभी एज पर चार्ट एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 16,750, ये ब्रेक नहीं होना चाहिए। According to this chart pattern ये ब्रेक नहीं होना चाहिए। एक आध दिन कंसोलिडेट करे या थोड़ा सा डिप मार के ऊपर जावे, जाना उसको ऊपर ही है। nifty का व्यू काफ़ी ज़्यादा बुलिश है। इसी बात पे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, लाइक कर दीजिए, फ्री है, इससे ज़्यादा मैं और शेयर नहीं कर सकता फ्रीली। बाकी फिर अगर आपको जानना है तो WhatsApp लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहाँ पे हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिस्क्लेमर नहीं पड़ा तो डिस्क्लेमर पढ़ लीजिए, हम से भी रजिस्टर नहीं है। जो भी मैं बात करता हूँ मेरे व्यू, मेरे एनालिसिस है, गलत जाना सही जाना हम क्लियरली उसे एक्सेप्ट करते हैं। हम गलत भी जाएंगे, हम सही भी जाएंगे, लेकिन हम जब सही जाएंगे तब हम पूरा मूव पकड़ेंगे।
वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे, वीडियो पसंद आए तो वीडियो कीजिएगा लाइक, चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब। nifty Target सत्रह हज़ार, अब की बार सत्रह हज़ार पार।